एक टाइम था जब Katrina Kaif ने जॉन अब्राहम पर इल्ज़ाम लगाया था कि साया film में कटरीना को निकलवाने वाले जॉन अब्राहम ही थे, क्योंकि जॉन अब्राहम को लगा कि कटरीना से हिंदी नहीं बोली जा रही है। यही कारण है कि प्रोड्यूसर्स से कहकर जॉन ने कटरीना को इस film से आउट करवा दिया। हालाँकि जॉन ने इन एलिगेशंस को डिनाई किया है। बट अब खुद Katrina Kaif पर इल्ज़ाम लगा है कि उन्होंने अपनी एक film से एक एक्टर का पूरा का पूरा रोल ही कटवा दिया, क्योंकि कटरीना बहुत मोटी लग रही थी, इसीलिए। जी हाँ, ये एक्टर और कोई नहीं बल्कि जेसन शाह है। जेसन शाह जो इन दिनों हीरा मंडी में नजर आ रहे हैं, उनसे जब एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आप फितूर में काम कर रहे थे, फितूर से आपका रोल क्यों काटा गया, तो उसकी असलियत जेसन शाह ने अब बताई है। जेसन ने कहा कि वो फितूर में अच्छा खासा रोल कर रहे थे, वो रोल था तो केमियो, लेकिन लेंथ बहुत अच्छी थी और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। वो अपने रोल को लेकर काफ़ी एक्साइटेड थे, लेकिन Katrina Kaif की वजह से प्रोड्यूसर्स ने उनका रोल काट दिया। एक्चुअली Katrina Kaif जो ऑलरेडी अपना पोर्शन शूट कर चुकी थी, उन्होंने जब अपने शूट के रैशेस देखे तो कटरीना को लगा कि वो इन सीन्स में बहुत ज़्यादा मोटी लग रही है। यही कारण है कि कटरीना ने प्रोड्यूसर्स से रिक्वेस्ट की कि इन सीन्स को फिर से शूट किया जाए। कटरीना ने वेट लूज किया और उसके बाद प्रोड्यूसर्स ने फिर से उन सीन्स को रीशूट किया। ऐसे में प्रोड्यूसर्स का बजट पूरा गड़बड़ा गया, क्योंकि कटरीना का पोर्शन शूट करने के बाद जेसन का पोर्शन शूट करने के लिए जो बजट था वो कटरीना के रीशूट पे खर्च हो गया। प्रोड्यूसर्स अब ज़्यादा बजट इस film में नहीं इंक्लूड करना चाहते थे और कोई रास्ता नहीं था। कटरीना film के लिए इंपॉर्टेंट थी, वो film की लीड एक्ट्रेस थी, इसीलिए कटरीना को खूबसूरत और दुबली पतली दिखाने के लिए सीन्स फिर से रीशूट किए गए और ऐसे में प्रोड्यूसर्स को जेसन का पूरा का पूरा रोल इस film से काटना पड़ा। ये film फितूर थी और फितूर film से ही जेसन का ये रोल काटा गया था। हालाँकि इस film में चाहे कटरीना ने कितनी ही मेहनत क्यों ना की हो, चाहे प्रोड्यूसर्स का कितना पैसा ही क्यों ना बहाया हो, ये film सुपर फ्लॉप रही थी। और कह सकते हैं कि कई बार रोल कट होना या कोई film आपके हाथ से जाना एक अच्छा संकेत होती है। जेसन एक फ्लॉप film का हिस्सा बनने से बच गए।